हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप लोग सभी? मैं उम्मीद करता हूँ सभी आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे। सो, uh, इस पर्टिकुलर लॉकडाउन टाइम पीरियड में आप लोग अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कर रहे होंगे, मैं यही उम्मीद करता हूँ, क्योंकि अगर आपने इस पर्टिकुलर टाइम को यूटिलाइज नहीं किया then आगे जाके बड़ी मुसीबत आने वाली है। यस, तो प्लीज़ आप इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करना, पढ़ाई वढ़ाई करो, है ना, खेलो भी कूदो भी, लेकिन पढ़ाई वढ़ाई भी करते रहो, ठीक है। First of all so welcome to INFERO classes. और हम जो नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं that is complex number for IIT-JEE mains advance. Yes, अगर आपको क्लास इलेवेंथ का कॉम्प्लेक्स नंबर चैप्टर करना है तो प्लीज़ आप लोग सारे के सारे क्वेश्चंस विद सॉल्यूशन, एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन और विद कॉन्सेप्ट्स, हर एक चीज़ मैंने पहले से ही सारी वीडियोस अपलोड कर रखी है। Complete NCERT of complex number मैंने ऑलरेडी सोल्व करके डाल रखा है यूट्यूब पर, प्लीज़ आप जाके प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो, अदरवाइज आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक भी ले सकते हो, वहाँ से आप सारी वीडियोस कवर कर सकते हो। पहले मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीज़ आप पहले, अ, C B, N C R T कर लीजिए अपनी, उसके बाद यहाँ पे आइएगा। बट फिर भी अगर कोई बच्चा नहीं कर पाता तो फिर भी आप डायरेक्ट यहाँ से देखना शुरू कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर भी मैं सारी बातें स्टार्टिंग से ही लेके चलने वाला हूँ, ठीक है। सो कोई किसी को दिक्कत नहीं आने वाली, बस आप लोग अपने प्रॉपर नोट्स बनाते रहिएगा। जो भी चीज़ें हम पढ़े यहाँ पर, है ना, जो भी क्वेश्चन हम कर रहे हैं, जो भी टॉपिक्स, जो भी कॉन्सेप्ट्स हम यहाँ पे कर रहे हैं, प्लीज़ आपकी नोटबुक में हर एक चीज़ होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक लेक्चर छोड़ दिया, अगला लेक्चर स्टार्टिंग कर ले, चलो फर्स्ट छोड़ो थर्ड से स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट, चलो ये तो कॉन्सेप्ट हो गया, चलो अब एक्सरसाइज नहीं करते, या फिर, अ, कॉन्सेप्ट नहीं करना, हमें सिर्फ एक्सरसाइज करनी है, नहीं, ऐसा नहीं होता है कभी भी, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना कॉम्प्लेक्स नंबर। और प्लीज़ अपने जितने भी दोस्त हैं आप लोग सभी दोस्तों के पास, अ, सारा सब, सभी क्लासमेट्स के आपके टॉपिक कवर होना चाहिए। So utilise the complex number. तो हम स्टार्ट करते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर की स्टार्टिंग टेंथ क्लास में हो जा-, हो गई थी एक तरीके से देखा जाए तो। याद करो आपने पढ़ा था quadratic equation chapter number fourth, yes. और जब चैप्टर नंबर फोर्थ आप पढ़ रहे थे तो हमने स्टार्टिंग कर दिया था वहां से। तब हम, हम पढ़ते थे क्या कि जो हमारे पास रूट्स निकलते थे वो minus b plus root d upon में टू ए, और जो हमारे पास यहाँ पर डी होता था वो हमारे पास क्या होता था, या तो वो ग्रेटर देन जीरो, या तो फिर वो इक्वल टू जीरो, या फिर वो लेस देन जीरो आता था। अगर डी ग्रेटर देन जीरो आता था तो हम बोल देते थे टू इक्वल, है ना, नहीं टू रियल डिस्टिंक्ट रूट्स, और इक्वल टू जीरो होता था तो हम टू इक्वल रूट्स बोल देते थे। लेकिन अगर डी लेस देन जीरो आता था तो हम बोलते थे नॉट एग्जिस्ट। आज हम उसका मतलब समझते हैं कि not exist क्यों बोलते थे। ये तो आपकी क्लास टेंथ से ही लिंकअप कर रहा हूं, तभी मैं क्लास इलेवंथ में एंट्री करूंगा। जैसे कि अगर जीरो से छोटा, और अगर जीरो से छोटा मैंने कहा माइनस फाइव, जरा आप एक बात बताना, रूट में माइनस फाइव है ना, क्या आप रूट में माइनस फाइव वाली टर्म को सिंप्लीफाई कर सकते हो? नहीं कर सकते। प्लीज आप रूट माइनस फाइव को ऐसे मत लिख देना, ये चीज गलत है।
You can't write like this. Root minus five is equal to minus root five, you can't write like this. Yes, तो हमारे पास इस रूट में नेगेटिव टर्म्स को खत्म करने के लिए हमारे पास एक नंबर आया, that is imaginary number. Yes, और उस पर्टिकुलर नंबर को कैसे हटाया गया? बोला आप एक काम कीजिएगा, रूट में माइनस वन नंबर को आप आयोटा लिख दीजिएगा, आई से डिनोट कीजिएगा, आई, this is आई है ना, small I, not capital I, this is I. और इस आई को हमने क्या नाम दिया? इस आई को नाम दे दिया हमने आयोटा। तो इस छोटे से सॉल्यूशन से हमारे पास पूरा चैप्टर बन गया एक कॉम्प्लेक्स नंबर, और हम इस पूरे चैप्टर को बड़े अच्छे तरीके से समझेंगे कि ये क्या है। अब मैं इसको आराम से लिख सकता हूँ, जैसे कि अगर डी है मेरे पास root minus d equal to minus five, और अगर मुझे अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो मैं क्या मैं कह दूँ कि इस माइनस फाइव को लिख सकता हूँ माइनस वन इंटू फाइव, और इसको मैं लिख सकता हूँ माइनस वन इंटू में रूट में फाइव, और ये क्या बन जाएगा मेरे पास अब आयोटा, और ये क्या बन जाएगा रूट फाइव। तो मेरे पास ये बनकर आ गया। यस, तो रूट में माइनस फाइव को सिंप्लीफाई करने के बाद मेरे पास क्या बनकर आ रहा है आयोटा रूट फाइव। तो हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर स्टार्टिंग हो रहा है। वो जो आई है इसी को मैं इमेजिनरी नंबर भी बोलूंगा। बोला यस ओके, तो बोला ठीक है, है ना, ये सारी बातें लिखते रहिए साथ साथ, ये सारी बातें लिखते रहिएगा साथ साथ। बोला ठीक है जी, समझ में आ गई कुछ बातें। तो बोला एक बात बताओ जरा, तो आयोटा की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास? बोला आयोटा की वैल्यू होगी मेरे पास रूट में माइनस वन, और अब हम इस बात को रखेंगे याद। और आई से हम क्या बोलते हैं? आई को, आई को बोलते हैं iota. Okay okay okay, got it. जरा एक काम करो, जरा एक काम करो, आप मुझे पहले बता दीजिए कि कॉम्प्लेक्स नंबर होता क्या है। मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है ना, it is the combination of किस किस का, it is the combination of real plus imaginary part, real plus imaginary number. मतलब रियल, बोला रियल तो वही नंबर होते हैं जो हमने क्लास टेंथ में आज तक जितने भी नंबर्स पढ़े थे। जैसे कि अगर मैं बोल दूं three, it is a real number, yes, और मैंने बोला फाइव आयोटा, यस, यहाँ पे ये इमेजिनरी पार्ट आना चाहिए, मतलब आयोटा आना कंपलसरी है, उसके अलावा कुछ भी नंबर आए कोई दिक्कत नहीं है मुझे। तो real plus imaginary is equal to what, that is complex number. जैसे कि मैंने कहा, अ, three plus five iota is the example of a complex number, जो कि हमारे पास रियल और प्लस इमेजिनरी पार्ट। जैसे मैंने कहा root three plus root five iota, ये भी हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, क्योंकि यहाँ पर रियल पार्ट ये है और इमेजिनरी पार्ट ये हो, रियल और ये इमेजिनरी। तो हमने इस रियल पार्ट को हम क्या मान लेते हैं, हम इस रियल पार्ट को मान लेते हैं एक्स, और ये जो फाइव है, five six seven root five कुछ भी हो सकता है, लेकिन आयोटा तो भैया आएगा ही आएगा ना, तो आयोटा आएगा तो मैं उसको मान लेता हूँ वाई, तो x plus iota y, iota साथ में आएगा ही आएगा। और कॉम्प्लेक्स नंबर को मैं डिनोट करूंगा आज के बाद हमेशा और हमेशा जेड से, किसी और चीज़ से भी डिनोट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, बट जेड से डिनोट करके हम चलेंगे हमेशा। जेड एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, एक्स हमारे पास एक रियल नंबर है, वाई भी मेरे पास एक रियल नंबर है, लेकिन आयोटा के साथ मिलकर आयोटा वाई मेरे पास एक इमेजिनरी पार्ट बन गया, ये मेरे पास एक इमेजिनरी पार्ट बन गया टोटल आयोटा वाई मिलके, क्योंकि यहाँ पे आयोटा इंक्लूड हो गया है। तो yes, this is our what, this is our complex number. बोला ठीक है, मतलब कि आयोटा का यूज बार बार अनेक बार आ रहा है, तो बोला पहले तो हम कुछ आयोटा की बातें जान लेते हैं। बोला क्या जान लेते हो? बोला आयोटा की बात इतनी जान लो कि अगर मैं आयोटा का स्क्वेयरिंग करूं तो दोनों तरफ स्क्वेयरिंग कर दो, तो रूट में माइनस वन का स्क्वेयरिंग करोगे तो स्क्वायर रूट हट गया, बचेगा माइनस वन। बोला यस, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन। आज के बाद आप इस बात को याद रखेंगे कब तक, जब तक आपकी चलेंगी सांसें, जब तक आपकी सांसें चलेंगी तब तक आपको ये याद रखना पड़ेगा iota square is equals to minus one होता है। और आयोटा क्यूब कितना होता है? बोला आयोटा क्यूब तो आयोटा इंटू आयोटा स्क्वायर, तो बोला आयोटा और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू, बोला आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, बोला ये तो माइनस आयोटा हो गया, बोला यस, तो iota cube is equal to minus iota हो गया, iota square is equal to minus one हो गया, आयोटा फोर, आयोटा फोर हो गया आयोटा स्क्वायर का स्क्वायर, और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर ये तो वन हो गया। बोला यस, ये जो मैंने चार डब्बे बनाए हैं, प्लीज आप इन बातों को ध्यान से देखिएगा। आयोटा की वैल्यू रूट में माइनस वन होती है। आप इसको, आप इन बातों को लिखते भी रहिए, ठीक है, वीडियो को पोस्ट करते करते लिखने की आदत डाल लो, है ना, क्योंकि पता नहीं लॉकडाउन कब तक और यूट्यूब से कितना पढ़ाई करना पड़े हम लोगों को। तो ऑनलाइन पढ़ाई की भी आप आदत डालो कि कैसे हमें नोट्स भी बनाते रहना साथ साथ, यूँ नहीं कि हर बार आपको पीडीएफ चाहिए, सर हमें पीडीएफ, तो आप, आपको इतना स्पेस मिल जाएगा इस पर्टिकुलर वीडियो में, हर एक पर्टिकुलर वीडियो में, कि आप वीडियो को पोस्ट करके और बाकी चीज़ें तब तक आप लिख सको, ठीक है। तो iota is equal to root, और और अगर आपको चीज़ें आती हैं तो आप स्पीड को मल्टीप्लाई करके देख सकते हो ना, स्पीड को आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, मतलब आप मुझे थोड़ा तेज स्पीड में भी देख सकते हो। Iota square is equal to minus one, this is minus one, ये माइनस वन है, गॉट it, वो आयोटा नहीं है। Iota cube is equal to minus iota और iota four is equal to one, बोला यस। तो ये चार चीज़ें तो आपको जाननी ही जरूरी थी। और कॉम्प्लेक्स नंबर हमारे पास क्या होता है, बोला ये, बोला ठीक है, बोला एक तो बातें कर लेते हैं, चलो जरा एक बात बताना मुझे, अगर मैं कहूँ x square plus one is equal to zero, जरा आप मुझे बता दो एक्स की वैल्यूज़ क्या क्या आएंगी। अगर मैं ये बोल देता तो, तो बड़ी आसानी से कह देते sir sir x square is equal to one आएगा और sir x is equal to plus minus one आएगा, क्योंकि रूट कर रहे हो ना। और वैसे भी एक तरीका और है इसको करने का, this is a square minus b square, तो ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो यहाँ से वैल्यू क्या आएगी, या तो ये जीरो रहेगा या फिर ये, या फिर ये, और या फिर, तो मतलब घूम फिर के बाद क्या पड़ गई मेरे पास ये, मतलब कि आपने यहाँ से x की वैल्यूज निकाल दी प्लस माइनस वन, लेकिन यहाँ से निकाल देखना जरा एक बारी, जब यहाँ से निकालने की कोशिश भी करोगे ना तो माइनस वन और x is equal to में रूट में जो भी आ रहा है रूट में माइनस वन आ रहा है, x is equal to root में माइनस वन आ रहा है, ठीक है, रूट में माइनस वन, और यहाँ पे प्लस माइनस तो ऑब्वियसली बात है आएगा ही आएगा, क्योंकि रीजन क्या है इसके पीछे, क्योंकि अगर आपके पास x is equal to root का माइनस वन हुआ, इसका स्क्वेयरिंग करो तब भी यही पहुंचोगे, और x is equal to minus का रूट में माइनस वन करोगे, इसका स्क्वेयरिंग करोगे तब भी यही पहुंचोगे। प्लस माइनस लिखा है ना भाई, तो प्लस ले लिया एक बारी और एक बारी माइनस ले लिया आगे रूट के आगे, इसका स्क्वेयरिंग करोगे तब भी यही बनेगा, इसका स्क्वेयरिंग करोगे तब भी यही बनेगा। दैट्स द रीजन कि हमारे पास ये बन रहा है। और रूट में माइनस वन को हम बोलते हैं आयोटा, दैट्स द रीजन कि इसकी जो वैल्यूज आएंगी वो मेरे पास प्लस माइनस आयोटा आएगी। बोला ठीक है, आज तक, आज तक हम x square plus one is equal to zero बनता था तो मैं x की वैल्यू नहीं निकाल पाता था, मैं x की वैल्यू यहाँ पे आके अटक जाता था, लेकिन अब मुझे इससे आगे का स्टेप मिल चुका है, आगे का स्टेप मिल चुका है just and just only and because of iota. बोला यस, तो आप इन दोनों एग्जाम्पल्स को भी लिख लीजिएगा। ये एग्जाम्पल सिंपल था, हमने यहाँ से x की वैल्यू निकालना बचपन में सीख लिया था। बचपन कौन सा, एट नाइन टेन था ना, यूं नहीं कि मम्मा की गोदी में खेलते थे तब, है ना, जब मैं पैदा हुआ था। अरे नहीं भाई, कब, यहाँ से। तो x के plus one is equals to zero, यहाँ से मेरा x निकल कर आ गया, that is plus minus iota. बोला ठीक है, आपको ये चीज़ें निकालनी आ गई, तो बोला ये तो चीज़ आपको याद है ना, चलो इसको मैं बाद में मिटा दूंगा। और बताइए, हम एक काम करते हैं, एक दो क्वेश्चन लिख लेते हैं, आप मुझे बता दीजिए आयोटा स्क्वायर प्लस वन टू ले लेता हूँ यहाँ पे, और इसका स्क्वायरिंग करके आप मुझे बता दीजिए आयोटा स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर। चलो ऑब्वियसली बात है, इसको मैं ए मान लूंगा, इसको मैं बी, या फिर क्यों इतना कॉम्प्लिकेट कर रहे हो यार, छोड़ो मैं थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन ले लेता हूँ, रुको मैं थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन ले लेता हूँ। आप इसको सोल्व कीजिएगा, आयोटा की पावर इलेवन सोल्व कीजिएगा पहले तो आप मुझे। आयोटा की पावर इलेवन, बोला आपके पास कुछ भी पावर आए, इलेवन आए, वन हंड्रेड इलेवन आए, वन थाउजेंड में आए, टेन थाउजेंड, कुछ भी आए, आपको आयोटा की पावर टू में ब्रेक करना है। बस याद रखिए, आयोटा की पावर टू में, आयोटा की पावर फोर में, किसी में ब्रेक कर सकते हो, बट आयोटा की पावर टू में ब्रेक करना इजी पड़ेगा। तो दो को कितने से मल्टीप्लाई करूं कि मतलब कि पहला स्टेप आपके पास ही कौन सी पावर है, बोला ओड, तो ओड को पहले आप ब्रेक करो इवन में। बोला कैसे, ग्यारह है ना तो ग्यारह को ब्रेक कर दीजिए दस में और आयोटा की पावर एक में, क्योंकि बेस सेम है तो बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी दस और ग्यारह। बोला यस तो आयोटा की पावर दस है, दस को कैसे लिखोगे? बोला आयोटा की पावर टू की पावर फाइव इंटू आयोटा। तो ये आयोटा स्क्वायर कितना होता है? Minus one minus one minus one की पावर पाँच इंटू आयोटा। और अगर माइनस वन की पावर ओड आती है तो भैया मेरे पास हमेशा और हमेशा माइनस वन ही बनने वाला है। आप माइनस वन की पावर वन कर लीजिए, थ्री कर लीजिए, फाइव कर लीजिए, सेवन कर लीजिए, हमेशा माइनस वन निकलेगा। और अगर माइनस वन की पावर इवन निकलेगी तो हमेशा प्लस वन निकलेगा ना। माइनस वन की power two plus one, minus one की पावर फोर प्लस वन, बोले यस यस। तो तो यहाँ से आयोटा माइनस वन की power five that is minus one, और ये हमारे पास क्या बन जाएगा, माइनस का आयोटा। खोपड़ी में घुसी बात, अरे हाँ या ना। चलो चलो एक एक क्वेश्चन और, मैंने कहा थर्टी नाइन, तो मेरा पहला स्टेप बोला अगर आपके पास आयोटा की पावर थर्टी नाइन है तो पहला स्टेप क्या करना होगा, आप इसको पहले इवन पावर में ब्रेक कर लीजिए। हम्म यस, और जैसे मैं इवन पावर में ब्रेक करूंगा तो मेरा काम सिंपल हो जाएगा। अड़तीस और एक, अड़तीस और एक उनतालीस, बन गया वही बात। अड़तीस कैसे लिखूंगा, आयोटा की पावर टू की पावर उन्नीस, क्योंकि उन्नीस दूनी अड़तीस होता है, nineteen two thirty two into this, और माइनस वन की पावर नाइनटीन इंटू में आयोटा, और माइनस वन की पावर अगेन ओड है, ये नेगेटिव बनेगा, minus into iota that is again minus iota बन जाएगा। तो इस तरीके से आप काफ़ी चीज़ें, जो भी पावर्स आपके बनने वाली हैं वो सब सिंप्लीफाई करना सीख जाओगे। चलो एक क्वेश्चन मैं दे देता हूँ आपको। मैंने कहा आयोटा की power twelve plus one by iota की पावर थर्टीन का पावर टू, ठीक है। चलो मैं ये बोल देता हूँ, अब मुझे इसको सिंप्लीफाई करना है। चलो देखते हैं। एक बात बताओ, इसका स्क्वेयरिंग खोलोगे फिर वैल्यू पुट करोगे तब, या फिर स्टार्टिंग में वैल्यू पुट कर दो ना। आयोटा की पावर ट्वेल्व है तो आयोटा की पावर ट्वेल्व मतलब आयोटा की पावर टू की पावर सिक्स, छः दूनी बारह प्लस, और ये आयोटा की पावर थर्टीन है तो थर्टीन कैसे ब्रेक करूंगा, बारह और एक, तो बारह को कैसे ब्रेक करूंगा, आयोटा की पावर दो की पावर छः इंटू में आयोटा। देखो छः दूनी बारह, बारह और एक तेरह, करेक्ट। अब सिंप्लीफाई करो, आयोटा की पावर दो कितना होता है, माइनस वन, और माइनस वन की पावर छः, माइनस वन की पावर इवन है तो प्लस वन बनेगा, और माइनस आयोटा की पावर टू की पावर सिक्स, ये तो हमारे पास प्लस वन है तो हमारे पास ये तो बारह बन रहा है ना, इवन पावर है ना, तो प्लस वन इंटू आयोटा।
हमारे पास यहाँ पर वन बन गया, आयोटा की पावर टू की पावर सिक्स, ये भी हमारे पास क्या है, इवन है ना, तो हमारे पास वन इंटू में iota that is this one, और पावर टू तो चल ही रहा है भाई, पावर टू तो हमारे पास चल ही रहा है, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या बन जाएगा आप देखते हैं। अब देखो नीचे अगर आयोटा आता है तो प्लीज आप लोग आज के बाद एक बात याद रखेंगे कि कभी भी नीचे आयोटा आया तो हम क्या करेंगे, रैशनलाइजिंग। यस, हम क्या करेंगे, रैशनलाइजिंग। तो वन प्लस, चाहो तो इसका स्क्वेयरिंग भी खोल सकते हो, कोई बड़ा इशू नहीं है, बट मैं इसको पहले रैशनलाइजिंग कर दे रहा हूँ। वन अपॉन में आयोटा था ना, तो आयोटा को ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया और नीचे मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पे कर दिया स्क्वायर। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो one plus one into iota बन गया आयोटा, और iota into iota iota square है ना, दिख रहे हैं दोनों आयोटा, ये आई है, iota into iota iota square, iota square की वैल्यू माइनस वन, और वन प्लस माइनस माइनस, तो वन माइनस आयोटा का स्क्वायर, मतलब अब मुझे सिर्फ और सिर्फ वन माइनस आयोटा के स्क्वायर को खोलना है, ठीक है। नीचे स्पेस कम पड़ गया तो मैं ऊपर लिख देता हूँ, मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है। वेयर इज माई डस्टर, नीचे स्पेस कम पड़ रहा है तो ये सब वैल्यू तो आपको याद हो ही चुकी हैं। तो हमें खोलना है किसको, वन माइनस आयोटा के होल स्क्वायर को, तो ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B, तो वन का स्क्वायर वन, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, और ये माइनस टू आयोटा ये कट गया, और हमारे पास क्या आंसर निकल कर आया, that is equals to minus two iota, that is equals to minus two iota, ठीक है। समझ में आया मेरी बात? यस। तो आपके पास माइनस टू आयोटा निकल कर आया। चलो अब एक क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, जल्दी से आप लोग इसको सोल्व करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं इसको रब कर दे रहा हूँ, ठीक है। आप प्लीज़ वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन था। अरे हाँ या ना, ज़्यादा टाइम मैं नहीं दूंगा क्योंकि आप लोग पहले एनसीईआरटी कंप्लीट कर चुके हो। तो जल्दी से एक क्वेश्चन कर दीजिए, मुझे आंसर इसका दे दीजिए। आयोटा की पावर 52 प्लस वन अपॉन में आयोटा की पावर 53 की पावर 53 नहीं, यहाँ पे 73 कर लो, एक काम करो, और पावर 2। आप लोग मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, what is answer of that particular question. Iota की पावर 52 प्लस वन अपॉन आयोटा की पावर 73 की पावर 2, गॉट it? बोला ठीक है, चलो आप इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा, तब तक हम आगे बढ़ते हैं। बोला हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कॉम्प्लेक्स नंबर, और कॉम्प्लेक्स नंबर हमारे पास क्या था, मतलब it is the combination of real plus imaginary part, real plus imaginary number, real plus imaginary number, बोला यस। और रियल पार्ट को हमने क्या माना था, बोला एक्स, और इमेजिनरी पार्ट को हमने क्या माना था, और कॉम्प्लेक्स नंबर को हमने क्या माना था, जेड। तो मेरे पास एक नंबर ये निकल कर आया, z is equals to x plus iota y. अब मेरी बात सुनो भाई, अगर मैं कहूं कि मेरे पास एक नंबर प्योरली रियल नंबर है, कौन सा? प्योरली रियल। अगर कोई नंबर प्योरली रियल रहा होगा, प्योरली रियल रहा होगा मतलब सिर्फ एक्स एक्स रहा होगा, आयोटा वाई जीरो बन गया ना भाई उस केस के अंदर, मतलब आपके पास सिर्फ और सिर्फ z is equals to x रहेगा। तो भैया y को तो जीरो होना पड़ेगा। यस, तो हम याद रखेंगे कि प्योरली रियल वाले केस के अंदर y को जीरो होना पड़ेगा, क्योंकि y को जीरो डालोगे तभी जीरो इंटू आयोटा जीरो बनेगा और z is equal to x बचेगा। अब मैं कह सकता हूं कि ये हमारे पास एक प्योरली रियल नंबर है, ये हमारे पास एक प्योरली रियल नंबर है। अगर, अगर मैं उल्टा बोलूं, जैसे कि मैं बोलूं प्योरली इमेजिनरी नंबर, तो प्योरली इमेजिनरी नंबर के लिए मतलब हमारे पास जो नंबर होना पड़ेगा z is equals to iota y वाला नंबर होना पड़ेगा ना, तो उस पर्टिकुलर केस के अंदर x को जीरो होना पड़ेगा, क्योंकि रियल जो पार्ट है मेरे पास उस वाले नंबर को जीरो होना पड़ेगा। ये दो छोटी सी बातें थी, आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ पर हमारे पास प्योरली इमेजिनरी नंबर है और यहाँ पे मेरे पास प्योरली रियल नंबर है, तो हमारे पास उसमें y zero होना पड़ेगा, इसमें x zero होना पड़ेगा। आपको समझ में बात आ जाती है। बोले ठीक है, अगर मैं आपको एक बात आगे बोलूं, जैसे कि z is equals to three, आप कह सकते हो it is a purely real number. मैंने कहा z is equals to five iota, it is a purely imaginary number. लेकिन अगर इन सब बातों से दूर मैंने बोला जीरो प्लस जीरो आयोटा, ये कौन सा नंबर है, प्योरली रियल या प्योरली इमेजिनरी? क्योंकि यहाँ पर रियल पार्ट भी, क्योंकि यहाँ पे x भी जीरो है और y भी जीरो है, मतलब हम कह सकते हैं इस पर्टिकुलर केस के अंदर ये हमारे पास प्योरली रियल नंबर भी है और प्योरली इमेजिनरी नंबर भी है। It is purely real and imaginary. चलो प्योरली भी लिख ही देता हूँ, purely real and purely imaginary also. ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आ जाती है आराम से। आप इस बात को जल्दी से फटाफट लिखिएगा, फिर हम आगे चलते हैं, है ना। चलो मिटा दूँ, ठीक है। तो बोला ठीक है, रियल इमेजिनरी पार्ट समझ में आ जाती है हमें बातें। अगर मैं आगे चलूँ तो एक बात बताओ, अगर मैं नंबर्स को इक्वलिटी करूँ, मतलब सपोज करो मेरे पास एक नंबर है एक्स वन प्लस में आयोटा वाई वन, और यहाँ पे मैं जेड वन बोल देता हूँ, और यहाँ पे मैं जेड टू बोल देता हूँ, एक्स टू प्लस में आयोटा वाई टू, तो हम कॉम्प्लेक्स नंबर को कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कि अगर दोनों नंबर मेरे पास कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल हैं तो मैं एक्स वन प्लस में आयोटा वाई वन और एक्स टू प्लस में आयोटा वाई टू को इक्वल कर दूंगा। तो इस पर्टिकुलर केस में रियल नंबर रियल नंबर के ही इक्वल होगा, रियल पार्ट रियल पार्ट के ही इक्वल होगा, मतलब एक्स वन को मैं एक्स टू के इक्वल कर सकता हूँ।
और यहाँ पे y1 को मैं y, देखो वैसे तो iota y1 is equal to iota y2, लेकिन भैया आयोटा तो कट जाएगा, तो y1 is equal to y2 हो जाएगा। समझ पा रहे हो? x1 is equal to x2 और y1 is equal to y2। एक एग्जांपल देता हूँ, ऐसे समझ थोड़ा कम आएगा। सपोज करो मैंने एक एग्जांपल दिया आपको बड़ा खूबसूरत सा, जैसे कि जितने खूबसूरत आप हैं। मैंने कहा कि लेट से हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स नंबर है थ्री प्लस फाइव आयोटा, और मैंने कहा एक अलग कॉम्प्लेक्स नंबर है मेरे पास फोर प्लस लैम्डा आयोटा। तो what is the value of lambda if both complex numbers are equal? तो अगर दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल हैं, सॉरी यहाँ पे तो थ्री होना पड़ेगा, मैं यहाँ पे अल्फा ले लेता हूँ। What is the value of alpha and lambda, what is the value of alpha and lambda if both complex numbers are equal? तो रियल पार्ट को रियल पार्ट के इक्वल होना पड़ेगा, तो alpha is equal to three हो जाएगा, और इस इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट के इक्वल होना पड़ेगा, तो लैम्डा को इक्वल पाँच के होना पड़ेगा। लैम्डा की वैल्यू पाँच होनी पड़ेगी। सिंपल सी बात कही थी, ठीक है। चलो इसी बात पर एक क्वेश्चन करते हैं अच्छा सा। चलो ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा, मिटा दूं वीडियो को, साथ साथ पोस्ट करते हुए लिखते रहिएगा। ज़्यादा मुश्किल टॉपिक तो हम कर ही नहीं रहे हैं एक्चुअली, बड़ा आसान सा काम कर रहे हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर बड़ा आसान चैप्टर है, कुछ थोड़ी बहुत दिक्कत आएगी वो भी लास्ट में जाके, तब तक तो आप मक्खन की तरह इस चैप्टर को करते जाइएगा, तब तक तो आप इस चैप्टर को मक्खन की तरह करते जाइएगा, ठीक है। चलो चलो मैं आपसे एक क्वेश्चन देता हूँ और आप मुझे उस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिएगा कि उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। जैसे कि मैंने कहा let's say find the value of x and y, आप मुझे x की और y की वैल्यू बता दीजिए। अगर क्वेश्चन मेरे पास ये है x square minus y square minus iota two x plus y is equals to में टू आयोटा, तो ये पार्ट हमारे पास। अब मेरी बात सुनो, जहां जहां आयोटा बैठा है वो मेरे पास इमेजिनरी पार्ट है, और दो कॉम्प्लेक्स नंबर लिखे हुए हैं क्योंकि भैया इधर भी आयोटा बैठा हुआ है, इधर भी आयोटा बैठा हुआ है, दोनों को इक्वल कर रखा है, मतलब मुझे यहाँ से एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी, मैं इजीली कंपेयर कर सकता हूँ। बस आपको ये देखना है कि रियल पार्ट कौन सा और इमेजिनरी पार्ट कौन सा है। इमेजिनरी पार्ट वो जहाँ पे आयोटा बैठा है और रियल पार्ट वो जहाँ पे आयोटा नहीं बैठा है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे आयोटा बैठा है तो ये इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा, तो इसको मैं कंपेयर करूंगा इससे, लेकिन यहाँ पे रियल पार्ट तो है ही नहीं ना, मतलब अगर रियल पार्ट नहीं है तो मैं इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ जीरो प्लस में टू आयोटा, तो जीरो को कंपेयर कर दीजिए इस वाले टर्म को, लेकिन ध्यान से, लेकिन ध्यान से। तो यहाँ पे कौन नंबर हो गया x square minus y square is equals to में जीरो, क्योंकि रियल पार्ट यहाँ पर ये है और यहाँ पर रियल पार्ट जीरो है, because it is a purely imaginary number, because real part is zero. तो हमने भैया रियल पार्ट को रियल पार्ट से कंपेयर कर दिया।
बोला ठीक, बिल्कुल ठीक, लेकिन अब जरा देखो यहाँ पे नंबर कौन है, ये प्योरली इमेजिनरी नंबर, आयोटा के साथ वाला जो पार्ट होगा वो प्योरली इमेजिनरी नंबर। आयोटा के साथ कौन है, माइनस भी तो बैठा हुआ है, माइनस भी तो बैठा हुआ है, और कौन बैठा हुआ है, टू एक्स प्लस में वाई, तो टू एक्स प्लस में वाई, आयोटा कौन बैठा हुआ है, टू बैठा हुआ है। ये हमारे पास दो इक्वेशंस निकल कर आ गई। अब इन दोनों इक्वेशन से आपको x और y की वैल्यू निकालनी और मजे ले लेने हैं बस। तो two x plus y is equals to minus two, यहाँ से चाहे x निकालो चाहे y निकालो, यहाँ पे डाल दो, फैक्टर्स बनाओ और काम हो जाएगा। क्या करें, कुछ भी कर दो। एक काम करो, y की वैल्यू निकाल दो, minus two minus two x, है ना, इस y को उठा के यहाँ पे डाल देते हैं और आपके पास जो भी इक्वेशन बनेगी सोल्व कर देना। तो एक्स स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर, तो minus two minus two x का होल स्क्वायर। क्या मैं कह दूं आप यहाँ से x बड़ी इजीली निकाल सकते हो, ठीक है, आप यहाँ से x बड़ी इजीली निकाल सकते हो। तरीके तो और भी है मेरे पास बहुत सारे, बट कोई बात नहीं, इससे कर लीजिएगा। अगर आप इसमें x minus y x plus y कर दोगे तो x is equal to y भी निकल कर आ जाएगा मेरे पास। यहाँ पे x is equal to y put कर दो, आपके पास y निकल जाएगा। पता नहीं क्या कर, अब सोल्व कर लीजिए ना इसको। देखो मेरी मेरी बात सुनो, यहाँ पे minus two minus two x का होल स्क्वायर है, पहले इसको स्क्वायरिंग खोलना सीख लो। चलो इस क्वेश्चन से आपको एक नई चीज़ सीखनी आ जाएगी। आपने कभी ऐसे नंबर का स्क्वायरिंग नहीं किया होगा, बट क्या मैं कह दूं आप इस नंबर में पहले माइनस कॉमन निकाल दो और टू प्लस टू एक्स का होल स्क्वायरिंग कर दो। ये माइनस कॉमन निकालोगे तो भैया प्लस प्लस बन जाएगा ना, क्योंकि माइनस कॉमन निकाल चुके हो। अब स्क्वायरिंग करोगे तो एक बार माइनस के ऊपर भी स्क्वायरिंग हो जाएगा और टू प्लस टू एक्स का होल भी स्क्वायर हो जाएगा, ये तो प्लस बन जाएगा, माइनस का स्क्वायर मतलब प्लस प्लस प्लस, ये तो हट गया, ये बचा, मतलब आपको कुछ और नहीं करना, इसका स्क्वायरिंग करना है बस। तो ये माइनस जो आ रहा है दोनों तरफ, यहाँ पे यहाँ पे माइनस आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई करना आपको आना चाहिए। तो ठीक है, इसको स्क्वायरिंग कर दीजिए, बोला कर दीजिए, बोला ए का स्क्वायर, बोला बी का square plus two A B, तो दूनी चार दूनी आठ, सिंप्लीफाइड और मजे लीजिए। देखो ये माइनस हो गया, ये भी माइनस हो गया, ये भी माइनस हो गया, तो ये माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, ये माइनस एट एक्स और ये minus four is equal to zero. अब यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। जैसे ही एक्स निकल जाएगा तो पहले माइनस हो, पहले तो माइनस को हटा दीजिए, जैसे ही माइनस को हटाऊंगा तो सब प्लस का बन जाएगा। अब देख लीजिए कोई ऐसी वैल्यू है क्या जो डाल सकते हो आप यहाँ पे। हम्म, चार तिया बारह, बारह चाहिए, छः दूनी बारह, यस छः और दो, तो three x square plus six x plus two x plus four is equal to zero. Three x common निकाला, एक्स प्लस टू बच गया, प्लस टू कॉमन निकाला, एक्स प्लस टू बच गया, और यहाँ से एक्स प्लस टू एक बार जीरो आएगा और एक बार three x plus two zero के इक्वल आएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या निकल कर आएगी, minus two and minus two by three.
यहाँ से आपके पास x is equals to minus two दिख रहा है है ना, x is equal to minus, और नहीं भी दिख रहा तो आप छोटी छोटी बातें खुद सोल्व कर सकते हो ना। X is equal to minus two and x is equals to minus two by three. जब x is equal to minus two है तो यहाँ पुट कर दीजिए, y मिल जाएगा। देखो क्वेश्चन को तो मैं और तरीके से सोल्व कर सकता था, है ना, छोटा भी पड़ता, लेकिन ठीक है, अब जिस तरीके से चल पड़े उस तरीके से कर दीजिए। जब x is equals to minus two है तो y कितना होगा, यहाँ पे डाल दो, तो minus two minus two, x की वैल्यू कितनी है, माइनस टू। भैया मैंने इस x की वैल्यू माइनस टू को उठा के इसमें डाल दिया, ये हमारे पास मेन इक्वेशन बन गई। अब इसमें डाल दो, y चाहिए था ना, तो y मिल जाएगा। तो कितना आ गया मेरे पास, minus two plus four that is equals to two. तो मतलब माइनस, जब x की वैल्यू माइनस टू है तो y की वैल्यू टू है। पहला काम हो गया, एक वैल्यू तो ये निकल गई, ठीक है। ऐसी जब x की value minus two by three है तब भी डाल दीजिए, तो y की वैल्यू कितनी होगी, minus two minus minus two minus, और x की वैल्यू कितनी है, minus two by three. Solve कर दीजिए इसको, जो भी आएगा, जो भी आएगा सोल्व कर दीजिए इसको। विजिबल और not visible हो या ना हो खुद सोल्व कर सकते हो। तो plus four minus two plus four by three है ना, minus two plus four by three, तो minus six plus four, minus six plus four minus two by three आ जाएगा। तो व-, जब x is equal to minus two by three है तो y भी हमारे पास कितना है, माइनस टू बाई थ्री। तो इस तरीके से आप चीज़ों को सोल्व कर सकते हो। हमें x और y की वैल्यू निकालनी थी, हमारे पास दो x और y के पेयर्स बन के आ रहे हैं, माइनस टू माइनस टू और माइनस टू बाई थ्री और माइनस टू माइनस टू और टू, है ना, और minus two by three minus two by three, got it. चलो तो समझ में आया क्वेश्चन। क्वेश्चन को और तरीके से सोल्व कर सकते हो। अभी चलो ठीक है, यहाँ से आप पेयर बना, फैक्टर बना के वहाँ से सिंप्लीफाई भी कर सकते थे आप, इजी पड़ता और ठीक है। सो आप इक्वेशंस को कंपेयर करना भी सीख गए, यस और नो। चलो आप जल्दी से इसको पोज कीजिए, पोज करके नोट डाउन कीजिएगा। ये लो पूरा बोर्ड आपको दिखा दिया मैंने, जल्दी से वीडियो को पोज करके नोट डाउन कीजिए, तब तक हम बढ़ते हैं आगे। और मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, प्लीज़ आप लोग अपनी एनसीईआरटी को पहले अच्छे से कवर कर लीजिएगा, उसके बाद ही यहाँ पे आइएगा। और कंप्लीट एनसीईआरटी विद सॉल्यूशन, हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर अपलोड कर रखा है। किसी भी बच्चे का डाउट कुछ आता है तो हम देख लेंगे, यस और नो। चलो हो गया नोट डाउन, चले आगे, चलो मिटा दूं। तो अब हम एक बार एडिशन सब्ट्रैक्शन सीख लेते हैं फटाफट। अगर मेरे पास सपोज करो कोई भी दो कॉम्प्लेक्स नंबर हैं, जैसे कि z is equals to three plus four iota और z two z one complex number है, z two कोई अलग कॉम्प्लेक्स नंबर है, minus three minus seven iota. तो अगर मैं कहूँ कि आप मुझे एडिशन करके बता दीजिए, मतलब कि z one plus z two. तो भैया आपके पास रियल नंबर रियल में नंबर में ही ऐड होगा और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट में ही ऐड होगा। जैसे कि थ्री प्लस फोर आयोटा और मुझे ऐड करना है किसको, जेड टू को, तो मेरे पास ही हो जाएगा। तो अब ध्यान से, अब ध्यान से थ्री, चलो अगले स्टेप में कर देंगे, three plus four iota plus minus minus three और माइनस सेवन आयोटा, ये थ्री और ये थ्री ऐड होगा तो थ्री और थ्री क्या बन जाएगा, zero. Four iota minus seven iota that is minus three iota, मतलब आंसर क्या आ गया मेरे पास, minus three iota. Got it, answer कितना आ गया, माइनस थ्री आयोटा। और अगर मुझे इन दोनों नंबर को सब्ट्रैक्ट करना हो तो सब्ट्रैक्शन देख लीजिए अब आप, है ना, ये क्या था मेरे पास, एडिशन था, प्लस सब्ट्रैक्शन करना होगा तो Z one minus Z two करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है। तो हमारे पास सेम कॉन्सेप्ट लगाना है, बोला फर्स्ट पार्ट कौन सा है, बोला थ्री प्लस फोर आयोटा, और बोला सेकंड पार्ट कौन सा है, बोला ये, बोला करना ज़रा, बोला three plus four iota, sign change हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस थ्री बन जाएगा, minus minus plus seven iota बन जाएगा, थ्री और थ्री, मतलब ये कहना चाह रहा हूँ रियल पार्ट की कैलकुलेशन रियल पार्ट से ही होगी, ऐसा मत करना रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट को कंबाइन कर दो, ऐसा मत कर देना three plus four seven iota, गलत गलत, थ्री और थ्री सिक्स, सेवन और फोर इलेवन आयोटा, बोला ठीक है एडिशन भी आ गया सब्ट्रैक्शन भी आ गया, इसमें तो कुछ था भी नहीं, मेन चीज़ है मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। मेन चीज़ क्या है, मल्टीप्लिकेशन और एडिशन। अब जरा ध्यान से करते हैं, चलो जी चलो चलते हैं आगे चलते हैं। तो Z one into Z two, Z one कौन है मेरे पास, थ्री प्लस फोर आयोटा, और ये कौन है, minus three minus seven iota. चलो मल्टीप्लाई करते हैं, पहले जैसे हम करते थे एट्थ नाइन्थ टेंथ जैसे पढ़ते आ रहे हो वैसे ही आगे चलते रहना है, रुकना नहीं है। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बनेगा, माइनस नाइन, थ्री को सेवन से करोगे तो फोर आयोटा का थ्री से करोगे तो चार तिया बारह आयोटा, और फोर को सेवन से करोगे तो minus twenty eight iota. Please check कर लेना एक बार calculation, minus nine minus twenty one और माइनस ट्वेल्व और माइनस ट्वेंटी एट आयोटा, सारे माइनस क्या आ गए, ओहो। बोला ठीक है तो सिंप्लीफाई करना, बोला minus nine minus twenty one iota और minus twelve iota, that is minus thirty three iota, iota iota add, simple बात है ना, माइनस ट्वेंटी वन और minus twelve minus thirty three iota. लेकिन पीछे देखो क्या हो रहा है यहाँ पर, अच्छा आयोटा स्क्वायर आएगा यहाँ पे ना, फोर आयोटा को सेवन आयोटा स्क्वायर से करोगे, सेवन आयोटा से करोगे तो स्क्वायर बन जाएगा, तो स्क्वायरिंग कर, आयोटा स्क्वायर की value minus one minus one, तो ये क्या बन गया minus nine minus thirty three iota minus minus plus का ट्वेंटी एट, ये अट्ठाईस और ये माइनस नौ, ये सिंप्लीफाई हो जाएगा और बन जाएगा उन्नीस।
तो 19 minus thirty three iota is your answer. तो मतलब समझ में आ रहा है कि हम जब क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं तो आंसर भी हमारे पास घूम फिर के रियल प्लस इमेजिनरी पार्ट में ही आंसर आ रहा है। इधर भी देख लीजिए, रियल प्लस इमेजिनरी पार्ट में ही आंसर आ रहा है। मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर को सिंप्लीफाई करोगे तो कॉम्प्लेक्स नंबर ही तो बनेगा। यस, ठीक है। तो हम डिवीजन और कर लेते हैं एक बार, डिवीजन और कर लेते हैं हम एक बार जल्दी से, ठीक है। इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं रख सकते हम, नेक्स्ट वीडियो से हमारे काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनने शुरू हो जाएंगे। डिवीजन को भी देख लीजिए, अगर मैं कहूँ जेड वन अपॉन में जेड टू, तो क्या करोगे आप, इन दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर को ऐड कर वो कर दोगे, डिवाइड कर दोगे। आप थोड़ा ध्यान से करना भाई, मैं क्या कह रहा हूँ, जब भी हम डिवीजन करेंगे, मतलब जब भी मेरे पास इमेजिनरी नंबर मीन्स आयोटा की टर्म डिनोमिनेटर में मतलब नीचे आ जाएगी, तो हम क्या करेंगे, रैशनलाइजिंग। रैशनलाइजिंग क्या होता है, जो भी इमेजिनरी वाला नंबर होता है आप उसको साइन चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर दीजिए। अभी तो मुझे माइनस माइनस दिख रहा है, मैं थोड़ा सिंपल कर देता हूँ, कुछ बच्चों को डायरेक्ट कर सकते हो डायरेक्ट कर दो, लेकिन मैं इसको क्या कर सकता हूँ पता है, चलो छोड़ो क्या करना, तुम लोग इंटेलिजेंट हो ही, मैं सिर्फ रैशनलाइजिंग कर दे रहा हूँ, तो लिख देता हूँ यहाँ पे मैं rationalising three plus four iota minus three minus seven iota, जो नीचे वाला नंबर होता है उसका इमेजिनरी पार्ट वाला नंबर का साइन चेंज करके ऊपर नीचे डिवाइड मल्टीप्लाई, तो minus three minus seven iota था ना, तो प्लस सेवन आयोटा कर दो और उसी नंबर से डिवाइड कर दो। देखो कट के ये नंबर कट जाएगा, कटने के बाद सेम नंबर सेम ही बात बननी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि इक्वेशंस आपके अलग अलग बन जा रही हो। तो बोला ठीक है, तो बोला कर दो मल्टीप्लाई, बोला इस नंबर के मल्टीप्लाई करेंगे इससे और इसको हम कर देंगे सिंप्लीफाई। तो जस्ट उस इस वाले ब्रैकेट को इस वाले ब्रैकेट से पहले मल्टीप्लाई करना, थ्री को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे मतलब कि माइनस नाइन, फिर प्लस का थ्री सेवन या ट्वेंटी वन आयोटा, फोर को थ्री से करोगे तो माइनस का ट्वेल्व आयोटा, और फोर को सेवन से करोगे तो ट्वेंटी एट आयोटा स्क्वायर। नीचे देखो A minus B A plus B, A minus B A plus B, A square minus B square, A कौन है माइनस थ्री, तो माइनस थ्री का स्क्वायर और माइनस बी का स्क्वायर तो सेवन आयोटा का स्क्वायर, आयोटा से कितना बन रहा है माइनस वन, माइनस वन मतलब minus twenty eight, minus twenty eight और माइनस नाइन इस बार बन गया माइनस का थर्टी सेवन, है ना, माइनस का थर्टी सेवन, इक्कीस आयोटा माइनस बारह आयोटा, इस, इस बारी माइनस हो रहा है, इक्कीस में से बारह माइनस हो रहा है, that is इक्कीस में से बारह गए तो नौ आयोटा, वो भी प्लस का। और नीचे देखो माइनस थ्री का square that is nine, minus seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन, और आयोटा का square that is minus one, तो ये बन जाएगा माइनस फोर्टी नाइन। खोपड़ी में घुसी बात, भैया सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, तो माइनस वन हमारे पास फोर माइनस लग गया यहाँ पे, माइनस माइनस प्लस बन जाएगा और फोर्टी नाइन और नाइन फिफ्टी एट बन जाएगा। तो हमारे पास जो बन रहा है minus thirty seven plus nine iota upon में फिफ्टी एट, तो आपके पास ये जो नंबर बना, इसको लिखेंगे कैसे, इसको लिखेंगे कुछ ऐसे वन अपॉन फिफ्टी एट। चाहो तो आप माइनस को बाहर निकाल लीजिए, हमारे पास बन जाएगा थर्टी सेवन माइनस में नाइन आयोटा। यस, कुछ इस तरीके से नंबर लिखा जाएगा आपका ये, और ये हमारा आंसर निकल कर आया जब आपने दो नंबर्स को डिवीजन किया तब। गॉट it? तो जल्दी से आपको डिवीजन करना भी आ गया ना, जल्दी से आप इसको, इसको लिखिएगा। सिंपल था, कुछ नहीं करना। जब भी डिनोम डिवाइड करना है, मतलब इतनी सी बात कह रहा हूँ, जब भी डिनोमिनेटर में आयोटा आएगा आपको रैशनलाइजिंग कर देना, काम खत्म। ठीक है, इस चीज़ को बताने का मेरा सिर्फ इतना ही मकसद था। एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, आप इसको सिंप्लीफाई करके जल्दी से मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा आप मुझे इसका आंसर। एक तो जो पहले क्वेश्चन दिया था वो भी, और एक ये भी। ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन मेरा ये रहा, one minus two iota two plus iota, है ना, two plus iota plus four minus iota और थ्री प्लस टू आयोटा, और ये हमारे पास जेड है। तो आपको ये बताना है कि अगर मैं इसको इससे कंपेयर करूं तो what is the value of x and what is the value of y। X की वैल्यू बतानी है और वाई की वैल्यू बतानी है। मतलब अब सुन लो एक बार, सिंपल सी बात सुन लो, ऊपर भी है नीचे भी है आयोटा, तो आप इसको क्या करोगे, पहले रैशनलाइजिंग, फिर सिंप्लीफाई करोगे तो कुछ ऐसा बन जाएगा, मतलब आयोटा हमारे पास न्यूमरेटर में आ जाएगा। फिर इसको सिंप्लीफाई करोगे इसके साथ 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 चलते रहना है ना। यहाँ पे रैशनलाइजिंग करोगे इसका तो थ्री प्लस टू आयोटा है ना, तो three minus two iota, three minus two iota, तो इस तरह यहाँ पे क्या है टू प्लस आयोटा, तो two minus iota, two minus iota. जब इसको सिंप्लीफाई करोगे काटा पीटी मल्टीप्लाई डिवाइड एडिशन सब्ट्रैक्शन, तो हमारे पास जो आंसर निकल कर आएगा वहाँ से आपको उस, उस पर्टिकुलर नंबर को इससे कंपेयर करना, और जो एक्स की वैल्यू आए और जो वाई की वैल्यू आए आपको मुझे वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है आंसर। ठीक है जी, तो आज की क्लास में इतना ही करते हैं। अगली क्लास से हम अपने काफ़ी डिस्कशन को आगे, आगे करेंगे, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वगैरह और ये सब हम काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कशन करेंगे। तो please don't miss any lecture. So मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिएगा और मस्त रहिएगा। ठीक है, बाय बाय।